ओम गणेश हर हर महादेव। कर्मकांड बाय आनंद पाठक में एक बार पुनः आप सभी का स्वागत है। और जैसे मैंने श्वेतार्क गणेश के विषय में भगवान श्वेतार्क अर्थात safed aak के मंदार के गणपति के विषय में एक श्रृंखला शुरू की थी शायद एक दो साल पहले, उसमें दो भाग मैंने बनाया है और तीसरा भाग आज मैं अपलोड कर रहा हूं, क्योंकि महाशिवरात्रि आ रही है और महाशिवरात्रि से शायद अच्छा पर्व नहीं होगा अगर आपके पास safed aak के गणेश जी है, गणपति है और आप अपने घर में स्थापना करके उन्हें सिद्ध करके उसका प्रयोग अर्थात मंत्र की साधना करना चाहते हैं, सभी कष्टों का निवारण होगा, दुख दरिद्रता का विनाश होगा और safed aak के गणेश जी घर में रखने से अवश्य ही चमत्कार होता है और मनचाहा और जो हमने ना सोचा हो ऐसा अनचाहा शुभ फल प्राप्त होता है। निसंदेह इसमें कोई डाउट या शंका करने की आवश्यकता नहीं है। वो आज मैं अपने इस विषय और वीडियो में आपको बताऊंगा। अगर आपको यह विषय वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो Subscribe करके घंटे का चिन्ह दबाइएगा। अब श्वेतार्क गणेश जी या श्वेतार्क का मूल कैसा होना चाहिए, कितने वर्ष पुराना होना चाहिए, इसके पीछे क्या कथा आदि है, वो सारी चीजें मैंने ऑलरेडी पहले वीडियो में बताई है, फिर भी मैं उसकी लिंक नीचे रखूंगा, आप चाहो तो वो देख सकते हो। फिर भी जैसे लिखा हुआ है कि जब आप श्वेतार्क गणपति घर में लाते हो और उनकी जब स्थापना करते हो तो जैसे देखिए एक श्वेतार्क गणपति होते हैं ऐसे सिंदूर लेपन के साथ जो आप स्वयं भी घर पे लगा सकते हो या फिर ऐसे लगा हुआ या फिर, अ, सिंदूर वर्णी भी आपको safed aak के गणेश जी मिल सकते हैं। और ऐसे ही बिना सिंदूर के सीधे भी आपको स-, जो श्वेतार्क है, मंदार है, वो भी प्राप्त हो सकते हैं। लेकिन कभी कभी ये होता है कि एंड ऑफ the day ये होता तो वृक्ष ही है, एक प्रकार की लकड़ी ही है, तो उसमें कहीं ना कहीं कीड़े हो जाने की एक दिक्कत रहती है, कभी-कभी वो सड़ भी जाता है, तो ये भी सारी दिक्कतें होती है। इसीलिए मैं सजेस्ट करूंगा कि अगर आप तेल में सिंदूर डाल के कोई भी तेल लेकर, अधिकतर अगर आप चाहे तो सरसों का तेल ले सकते हैं, वो काफ़ी अच्छा रहेगा। लक्ष्मी प्राप्ति है तो आप तिल के, अ, तिल के तेल का प्रयोग करके उसमें सिंदूर डाल के ऐसे सिंदूर वर्णी आप कर सकते हो। तो क्या होगा, ऐसे के ऐसे भगवान गणेश जी रहेंगे। अब जरूरी नहीं है कि श्वेता गणपति अगर ऐसे है तो ऐसे ही आप भी लाइए, क्योंकि जब उस वो उगते हैं अर्थात जब सफेद आक का पेड़ कहो पौधा कहो, जब वो उगता है तो हर बार सेम शेप उसमें से नहीं निकलेगा, वो नेचुरली जो निकलेगा उसी में से हमें ऐसे गणेश जी बना के प्राप्त करने हैं। तो भगवान की कृपा से हमें safed aak ke ganpati मिल जाए वही सबसे बड़ी कृपा है, क्योंकि ओरिजिनली मिलना ये भी एक प्रकार का आज के इस बनावटी युग में बहुत दिक्कत है। तो वो मिल जाए तो बहुत बड़े भाग्य की बात है। और अगर और अगर मिल जाता है तो इस महाशिवरात्रि में अवश्य गणेश जी के मंत्र को सिद्ध कीजिए और कोई विशेष सारी चीजें नहीं करनी है। यह जो श्वेतार्क गणेश है वह सिर्फ आप अपने मंदिर में रख लीजिए या पवित्र जगह पर अपने घर में रखिए। सिंदूर वर्णी चाहे तो सिंदूर से लेपन करके रखिए, बिना सिंदूर के चाहे तो बिना सिंदूर के, जैसी आपकी मर्जी है। वो रखने के बाद जो एक विधान बताया हुआ है वो विधान ये है, उसमें आप एक महीने तक, खास करके मैं अगर महाशिवरात्रि की बात करूं तो महाशिवरात्रि इसी वर्ष या इसी आने वाले जो समय में या 8 मार्च शुक्रवार को जो महाशिवरात्रि है, अगर मैं उसी की बात करूं तो इसी शिवरात्रि में चाहे सुबह दिन में या रात्रि काल, जो निश्चित काल मैंने आपको बताया है वीडियो में पहले कि बारह बजकर पच्चीस मिनट से एक बजकर तेरह मिनट तक रहेगा, वो निश्चित काल है। आप चाहे तो उससे पहले 9 बजे से लेकर 1 बजे के बीच में भी श्वेतार्क गणेश जी अपने मंदिर में रख लीजिए। उनके सामने गौ माता के घी का एक दीपक प्रज्वलित कीजिए, लाल चंदन की माला से या फिर रुद्राक्ष की माला से ओम गंग गणपतये नमः इस मंत्र की यथाशक्ति मंत्र जाप कीजिए। अब यथाशक्ति इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि महाशिवरात्रि जैसी रात्रियों में समय का महत्व होता है, संख्या का नहीं। तो 9 से 1 तक या 10 से 1 तक या स्पेशली निश्चित काल में तो अवश्य कीजिएगा। यह मंत्र उसी दिन उसी रात्रि में सिद्ध हो जाएगा श्वेतार्क safed aak ke ganpati भगवान के सामने ही। फिर दूसरे दिन से कम से कम एक माला का नियम बनाइए, अधिक से अधिक आप जितनी भी हो सके उतनी माला करते रहिए। फिर आप देखिए कि कैसे कैसे चमत्कार जो आपने सोचा भी नहीं होगा वैसे चमत्कार होंगे। वैसे यहाँ पर और भी दूसरा एक मंत्र बताया है, आप दो में से कोई भी एक मंत्र ले सकते हैं। एक ओम गंग गणपतये नमः, दूसरा है ओम गंग गणपतये सर्व विघ्न हराय सर्वाय सर्व गुरवे लंबोदराय ह्रीम गम नमः। ओम गंग, यहां से बोलना है गंग गणपतये सर्व विघ्न हराय सर्वाय सर्व गुरवे लंबोदराय ह्रीम, यहां पर बोलना है गम नमः, पहले गंग फिर गम नमः, ये मंत्र है। दोनों में से कोई भी एक मंत्र, दोनों जपने की आवश्यकता नहीं है, दोनों में से कोई भी एक मंत्र लीजिए, उसको अच्छे से सिद्ध कर लीजिए safed aak ke ganesh ji के सामने, और फिर नित्य इसकी माला कीजिए। आप खुद कुछ ही समय के बाद या कुछ ही दिनों में आप हमसे वो अनुभव साझा कीजिएगा, इसमें कोई डाउट नहीं है, कोई शंका नहीं है। कलौ चंडी विनायको कलयुग में माता चंडी अर्थात माता दुर्गा और भगवान गणेश जी शीघ्र फल देने वाले देव और देवी बताए हुए हैं। और इसमें भी जब safed aak ke ganpati हमें अगर मिल जाए तो उससे बड़ा सद्भाग्य इस पृथ्वी पर और क्या हो सकता है, इसमें कोई संदेह नहीं है। और यहाँ पर लिखा है कि जब safed aak ke ganesh ji के सामने जब आप गणेश जी का कोई भी और मंत्र स्तोत्र आदि जब नित्य पढ़ने की शुरुआत करते हैं तब वह स्वयं साक्षात इसका श्रवण करते हैं। श्रवण करने के बाद उसका फल भी आपको वही देंगे, इसमें भी कोई शंका करने की आवश्यकता नहीं है। और यह हमारे शास्त्रों में है, वीर भद्रोडिस tantra में भी बताया है, गणेश महापुराण के उपासना खंड में भी बताया हुआ है। तो अवश्य ही क्या आपके पास safed aak ke ganesh ji है, और अगर ऑलरेडी है तो भी आप यह साधना कर सकते हो। लेकिन मैं यही कहूँगा बहुत सारी साधनाओं को एकत्रित मत कीजिए, कोई भी एक साधना करिए, कोई भी एक मंत्र लीजिए और फिर आगे बढ़िए, फिर आप देखिए कैसे कैसे जीवन में बदलाव और परिवर्तन होते हैं। तो ये था एक safed aak ke ganpati के विषय में आज का यह मूल विषय और वीडियो कि गणपति का मंत्र, मूल मंत्र, और उसमें भी safed aak ke ganesh के सामने कैसे सिद्ध किया जाए, तो ये आज का विषय था। अगर आपको यह विषय वीडियो पसंद आए तो आप लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो Subscribe करके घंटी का चिन्ह दबाइएगा। बहुत जल्द मिलते हैं नए विषय और वीडियो के साथ, तब तक आप देखते रहिए karmkand बाय आनंद पाठक मेरे साथ। ओम गणेश, हर हर महादेव।